सावन का महीना शुरू हो चुका है और इस दौरान कई लोग एक महीने का व्रत भी रखते हैं। व्रत में कौन सी चीज़ें खाएं जिससे एनर्जी बनी रहे, इस बारे में आइए विस्तार से जानते हैं। सावन का महीना भगवान शिव का महीना माना जाता है। यह महीना 22 जुलाई सोमवार से शुरू हुआ है, जो रक्षाबंधन तक चलेगा। कई लोग इस महीने में सिर्फ सोमवार को फास्ट करते हैं तो कई लोग पूरे एक महीने का। व्रत रखने से शरीर में कई फायदे होते हैं। इससे शरीर डिटॉक्सीफाई हो जाता है। फास्टिंग के कारण व्रत के दौरान चक्कर आना, कमजोरी जैसी समस्याएं आ सकती हैं। इसका कारण है कि वे लोग अपनी डाइट में कुछ ऐसी चीज़ों को शामिल नहीं करते जो लंबे समय तक शरीर को एनर्जी दे पाएँ। अगर आप भी एक महीने की फास्टिंग कर रहे हैं तो हम आपको कुछ ऐसी चीज़ें बता रहे हैं जिन्हें डाइट में शामिल कर सकते हैं ताकि शरीर में एनर्जी लेवल बैलेंस रहे। चलिए आपको उपवास रखने के फ़ायदे बताते हैं। न्यूट्रिशन कंसल्टेंट डॉक्टर मेघना पासी का कहना है कि आध्यात्मिक पहलू के अलावा सही तरीके से उपवास करने से कई हेल्थ बेनिफिट्स होते हैं। रिसर्च में बताया है कि फैट बर्न करने और वजन घटाने में उपवास काफ़ी मदद कर सकता है। इसके अलावा उपवास में सीमित भोजन के सेवन से हाई कोलेस्ट्रॉल, हृदय रोग, हाई बीपी जैसी बीमारियों में भी सुधार किया जा सकता है। फास्टिंग के दौरान घंटों तक शरीर आराम की स्थिति में हो जाता है, जो हमारे पाचन तंत्र को शरीर में डिटॉक्स प्रक्रिया शुरू करने और हमारी आंत को साफ करने का संकेत देता है। डॉक्टर पासी ने व्रत के दौरान कौन कौन सी चीज़ें खाएं जो एनर्जी देने के साथ साथ वेट लॉस में भी मदद कर सकती हैं। खिचड़ी या रोटी। उपवास के दौरान चावल और गेहूं जैसे रोज़मर्रा के अनाज को सेवन नहीं किया जाता, लेकिन अन्य अनाज जैसे कि कुट्टू का आटा, सिंघाड़े का आटा, राजगिरा का आटा, समई के आटे का सेवन करें। इनकी पूड़ी, पकोड़े, बड़े या हलवे की बजाय खिचड़ी या रोटी बनाकर खाएं और उसमें मौजूद कार्ब से लंबे समय तक एनर्जी मिलेगी। उबले हुए आलू, फल, जड़ वाली सब्जी, दूध और डेयरी प्रोडक्ट्स।